मैं यति महाराज आप सभी मकर राशि वालों को नए साल 2024 की हार्दिक शुभकामना देता हूं और आपकी राशि के स्वामी शनिदेव से प्रार्थना करता हूं कि आने वाला नया साल आपके और आपके परिवार के लिए शुभ और मंगलकारी हो। वीडियो देखने के बाद में अगर आपको वीडियो पसंद आए और उपयोगी लगे तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप जय शनिदेव अवश्य लिखें। मैंने अब तक पहली जो 10 राशियां हैं, मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु और आज के इस वीडियो में मकर राशि का नए साल 2024 का वार्षिक राशिफल पोस्ट कर दिया है। आप मेरे चैनल पर अपनी राशि का राशिफल वार्षिक देख सकते हैं। इस वीडियो में आपके लिए मैं आपके इस साल के कैरियर कैसा रहेगा, व्यापार कैसा चलेगा, आर्थिक स्थिति आपकी कैसी रहेगी, पारिवारिक सुख कितना मिलेगा, वैवाहिक सुख कितना मिलेगा, संतान का सुख कितना मिलेगा, आपका प्रेम प्यार का रिश्ता कैसा रहेगा, संपत्ति या संपत्ति से आपको लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा, शिक्षा में आपको सफलता मिलेगी या नहीं मिलेगी, स्वास्थ्य आपका कैसा रहेगा और इसके अलावा मैं आपके लिए आपके इस साल में क्या शुभ रहेगा, क्या अशुभ रहेगा यह भी बताऊंगा। और वीडियो के अंत में मैं आपको आपकी राशि के स्वामी शनिदेव के लिए एक चमत्कारिक मंत्र भी मैं बताऊंगा। और इसके अलावा मैं इस वीडियो के बीच में आपको आपकी राशि मकर राशि के लिए ऐसी तीन सलाह दूंगा जो आपके लिए अगर आप मेरी बात को सुनेंगे, मानेंगे, समझेंगे तो पूरा साल समझो कि आपके लिए अब तक का, आपके जीवन के अब तक का सबसे सफल साल बीतेगा। और भी अनेक जानकारियां मैं दूंगा आपको जो इस साल में आपके लिए अच्छा फल देने वाली रहेगी। वह सभी एक एक बात मैं आपको बताऊंगा। आप पूरा वीडियो ध्यान से देखें और मेरी सलाह को सुने, समझें और अगर अपनाएंगे तो यह साल निश्चित तौर से यकीन मानिए आपके लिए जीवन का सबसे सर्वश्रेष्ठ साल बीतेगा। नए साल 2024 का वार्षिक राशिफल देखने से पहले आप मेरे चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और फिर घंटी के बटन को भी दबाएं, ताकि इस पूरे साल में जब भी मैं आपकी राशि के लिए कोई वीडियो पोस्ट करूं तो आपको सूचना मिल जाए और आप उसको सबसे पहले देख सकें। इसके अलावा अगर आप मेरे से फ़ोन पर संपर्क करना चाहते हैं तो नंबर आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, nine four six two five seven five two nine one. इस नंबर पर आप मेरे को केवल रविवार को दिन में 10 बजे से 11 बजे के बीच में फ़ोन करके बातचीत कर सकते हैं या कोई ज्योतिष का एक सवाल पूछ सकते हैं। मेरा यह वीडियो चंद्र राशि पर आधारित है। अगर जन्म समय की कुंडली में चंद्रमा आपके मकर राशि में स्थित है तो मेरा यह राशिफल आपके लिए है, यानी मकर राशि वालों के लिए मेरा यह राशिफल है। <coughs> अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि नया साल दो नया साल 2024 का आपके लिए कैसा बीतेगा। आपकी राशि मकर है और मकर राशि का स्वामी शनिदेव है और इस पूरे साल में शनिदेव आपके दूसरे धन और कुटुंब स्थान में गोचर करते रहेंगे और अपनी तीसरी दृष्टि से आपके चौथे सुख और माता स्थान को देखेंगे। सप्तम दृष्टि से आपके मृत्यु स्थान को देखे, देखते रहेंगे और दसवीं दृष्टि से जो है ग्यारहवें लाभ स्थान को पूरे साल जो है देखते रहेंगे। इसलिए इस पूरे साल में आपको कभी भी पैसे की कमी नहीं रहेगी। हालांकि स्वास्थ्य आपका थोड़ा गड़बड़ हो सकता है, लेकिन कोई बड़ा रोग या बड़ी बीमारी से शनिदेव जो है आपकी इस साल में रक्षा करेंगे। आ, एक मई तक आपके चौथे सुख और माता स्थान में गुरु भी बने रहेंगे, इसलिए आपका पारिवारिक जीवन जो है आनंद और उत्साह से भरा रहेगा। आपके भौतिक सुखों में भी वृद्धि होगी, लेकिन खर्च भी इस साल में थोड़ा बहुत आपको उस भौतिक सुख सुविधाओं को पाने के लिए करना पड़ेगा। एक मई को जब गुरु आपके पंचम संतान और शिक्षा स्थान में आ जाएंगे, फिर संतान का सुख जो है आपको भरपूर मिलेगा। आपका प्रेम प्यार का रिश्ता खूब फलेगा फूलेगा। अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो इस साल में आपको प्रेम का आनंद एक मई के बाद में खूब अच्छा मिलने वाला है। व्यापार में और व्यवसाय में काफ़ी तेजी रहेगी, आय में आपके वृद्धि होगी और धन की समस्याओं का अंत होता चला जाएगा। इस तरह पूरे साल में अगर देखें तो राहु आपके तीसरे भाई बहन स्थान में पराक्रम स्थान में गोचर करते रहेंगे और केतु आपके नौवें भाग्य स्थान में गोचर करते रहेंगे। इस साल में राहु आपको हिम्मत और काम करने की ऊर्जा प्रदान करेंगे, तो केतु आपके भाग्य स्थान में बैठकर लग्न को प्रभावित करेंगे, तो कुछ छोटी बड़ी धार्मिक यात्राएं आपके होने का योग बनेगा जो आपके लिए सुख बढ़ाने वाली रहेगी। शनि दूसरे स्थान में यानी धन और कुटुंब स्थान में गोचर करेंगे तो आपका मान सम्मान बढ़ाएंगे, आपको अनेक क्षेत्रों में आशा से अधिक सफलता और लाभ प्रदान करेंगे। लेकिन स्वास्थ्य का पाया इस साल में थोड़ा आपका ऊपर नीचे होता रहेगा। हो सकता है आपको कभी-कभी किसी बात पर गुस्सा भी अधिक आए, लेकिन हर समय गुस्सा करना आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। वैसे ये पूरा जो साल है आपके लिए उन्नति और सफलता की एक नई कहानी लिखने के लिए आया है। अब देखना यह है कि आपको जो ये मौका मिला है उसका आप कैसा और कितना फ़ायदा उठा सकते हैं। अब मैं आपको आपके लिए इस पूरे साल में अलग-अलग क्षेत्रों में कैसा समय बीतेगा, कैसा लाभ रहेगा, कितना सुख मिलेगा, यह मैं अलग-अलग बता देता हूं और शुरुआत करता हूं। सबसे पहले इस साल में आपका कैरियर कैसा रहेगा।
नए साल में आपका कैरियर का ग्राफ तेजी से ऊपर की तरफ चढ़ेगा। राहु तीसरे भाव में पूरे साल गोचर करते रहेंगे, इसलिए आप हर काम को एक चुनौती के रूप में ले सकते हैं और उस उसको जो है समय पर काम को पूरा भी आप कर सकते हैं। शनिदेव आपके दूसरे धन और कुटुंब स्थान में गोचर करेंगे और लाभ स्थान को देखेंगे, इसलिए इसके साथ में ही गुरु आपके चौथे सुख स्थान में बैठकर दसवें कर्म स्थान को देखेंगे, इसलिए यह पूरा साल आपके लिए कैरियर के मामले में अत्यंत सुखद और लाभ से भरा रहने की पूरी उम्मीद है या ऐसी संभावना बनी हुई है। आपके पूरे साल की मेहनत का परिणाम तो आपको साल के अंतिम महीनों में यानी नवंबर से मिलना शुरू हो जाएगा और आपका प्रमोशन आदि या वेतन वृद्धि आदि का लाभ भी आपको मिलेगा। अब बात करते हैं इस साल में आपके आर्थिक व्यवस्था आर्थिक स्थिति की। नए साल की शुरुआत आर्थिक रूप से बढ़िया रहेगी। बुध और शुक्र के लाभ स्थान में गोचर के कारण आपकी आय बढ़ेगी, आर्थिक रूप से आप अधिक मजबूत होंगे। हालांकि साल के शुरू में मंगल और सूर्य बारहवें खर्च भाव में होने के कारण थोड़े खर्च भी आपके अधिक होंगे, लेकिन दूसरे धन स्थान में शनि होने के कारण आप अपने धन को जमा करने में ज़्यादा रुचि रखेंगे। एक मई को गुरु आपके पांचवें संतान और शिक्षा स्थान में आएंगे तो सीधा ग्यारहवें लाभ स्थान को देखेंगे, तो साल के अंत तक आपको कारोबार आदि से धन की प्राप्ति होती रहेगी। और अगर ऐसे देखें तो आप धन इस साल में जमा करने में कामयाब भी हो जाएंगे। हालांकि साल के शुरू में जब गुरु जो है चौथे स्थान में बैठेंगे, गोचर करते रहेंगे और आपके कर्म स्थान को देखेंगे, तो आपको व्यापार में कुछ बदलाव करना हो या कोई आपको ज़्यादा उसका विस्तार करना हो तब भी आप कर सकते हैं। इस साल के अंत तक आपको कारोबार आदि से धन की प्राप्ति होती रहेगी और आप हमेशा इस साल में प्राप्त धन को जो आपको मिला है उसको जमा करने में आप लगे रहेंगे और ऐसा करना आपके लिए अच्छा ही रहने वाला है। कुल मिलाकर अगर देखें तो आर्थिक स्थिति पूरे साल में आपकी बहुत अच्छी मजबूत रहेगी। अब बात करते हैं व्यापार की। साल के शुरू में गुरु चौथे स्थान में <coughs> गुरु चौथे स्थान में बैठकर आपके दसवें कर्म स्थान को सीधा देखेंगे, इसलिए आपको कारोबार में अच्छा मुनाफा होगा। एक मई को गुरु राशि बदलकर आपके पांचवें कर्म स्थान में आएंगे तो उसके पहले आप कोई नया बिजनेस आदि भी शुरू करना चाहे तो कर सकते हैं। वैसे राहु पूरे साल तीसरे भाव में बैठे रहेंगे, इसलिए आपको व्यापारिक चुनौतियों का सामना शुरू से ही करना पड़ेगा। चुनौतियों से लड़कर आप जीत सकते हैं और चुनौतियों से राहु लड़ने में भी आपकी खूब इस साल में मदद करेंगे। हर चुनौती को आप राहु की मदद से पार पा सकते हैं। वैसे इस साल में आपका अगर खेतीबाड़ी का धंधा है या खेतीबाड़ी आप करते हैं तो अच्छा अच्छा मुनाफा मिलने का योग है खेतीबाड़ी से। इसके अलावा अगर आप खाद, बीज, अनाज, नमक, लोहा, मोटर, स्कूटर, साइकिल, मशीनरी, बिजली का सामान का काम करते हैं तब भी आपको खूब लाभ होगा। अगर आप कोई अखाड़ा चलाते हैं, मोटर पार्ट्स का बिजनेस करते हैं, ऑटो पार्ट्स का बिजनेस करते हैं, टायर बेचने का काम करते हैं या अन्य सीमेंट आदि का, ईंट आदि का काम करते हैं, तो शनि से संबंधित अगर कोई भी काम है आपका तो इस साल में आपको अच्छा मुनाफा होगा। आपका व्यापार धीरे धीरे तेजी से हमेशा तरक्की और उन्नति की तरफ बढ़ता रहेगा। मैंने जितने भी ये काम आपको बताए हैं, अगर आप इन काम को कर, कर रहे हैं या कोई करना चाहते हैं तो इस साल करें, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। अब बात करते हैं परिवार की। नया साल आपके परिवार के लिए भी अति उत्तम रहेगा। आपकी समझ और विश्वास में बढ़ोतरी होगी। आपकी राशि के स्वामी शनि खुद दूसरे धन और कुटुंब स्थान में पूरे साल गोचर करते रहेंगे, इसलिए परिवार में आपकी जो सामंजस्य है वह अच्छा बना रहेगा। हालांकि तीसरे भाई बहन स्थान में राहु की उपस्थिति आ, आपके लिए जो है भाई बहनों के आपसी संबंध को थोड़ा बहुत जरूर प्रभावित किए बिना नहीं रहेगी। इसलिए आप अपने भाई बहनों के साथ में अच्छा और संतुलित व्यवहार करें तो अच्छा रहेगा, इसका भी लाभ आपको मिलेगा। आपका जो व्यवहार है परिवार और भाई बहनों के साथ में कैसा आप रखते हैं, वैसा फल आपको शनिदेव वापस प्रदान करेंगे। अब बात करते हैं इस साल में आपके वैवाहिक सुख की। नए साल के शुरू में मंगल और सूर्य आपके खर्च भाव में रहेंगे और फिर आपकी राशि से होते हुए शनि के साथ में युति में आएंगे। इसलिए आपको साल के पहले तीन महीने अपने जीवन साथी के साथ में अच्छा और प्रेम भरा व्यवहार करना है। सूर्य आपको अपने जीवन साथी के प्रति कई बार गुस्से से भरेगा, लेकिन अगर आपने कहीं गुस्से का इजहार कर दिया तो आपके जीवन साथी का व्यवहार आपके प्रति बदल सकता है, जो आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। वैसे आखिरी जो नौ महीने हैं आपके दाम्पत्य सुख के लिए बहुत अच्छे रहेंगे। आपका जीवन साथी आपके प्रति पूर्ण ईमानदार रहेगा और आपसे भी ईमानदारी की उम्मीद रखेगा। अगर आप अविवाहित है तो इस साल में मई के बाद में विवाह होने का योग जो है आपके लिए प्रबल बनेगा। खास करके मई और जून में आपके जीवन में कोई व्यक्ति आकर के आपके जीवन को प्रभावित करेगा, आपको मतलब मन को प्रभावित करेगा। हो सकता है यही व्यक्ति से आपका विवाह करने की इच्छा आपके मन में जागृत हो और बाद में उससे विवाह हो जाए। अब बात करते हैं संपत्ति की। नया साल आपके संपत्ति के लिए एक बेहतरीन साल साबित होने वाला है। खास करके जनवरी से अप्रैल तक आपको कोई संपत्ति अगर खरीदना है तो आप खरीद सकते हैं और अगर बेचना चाहते हैं तो बेच सकते हैं। इस साल में आपको पैतृक संपत्ति मिलने के भी प्रबल योग बन रहे हैं। अगर आप वाहन आदि खरीदना चाहते हैं तो इस साल में आपके वाहन के योग बहुत अच्छे बन रहे हैं। वाहन सुख आपको अच्छा मिलेगा। आप मार्च से मई के महीने के बीच में वाहन आदि भी खरीद सकते हैं। इस साल शनि दूसरे धन और कुटुंब स्थान में बैठे हैं तो आप पराये धन पर या किसी के और के हक को हड़पने की कोशिश बिल्कुल ना करें, वरना शनिदेव रुष्ट हो सकते हैं और आपके हाथ में आया हुआ धन या संपत्ति भी आप खो सकते हैं। अब बात करते हैं संतान की। नए साल के शुरू में बुध और शुक्र की दृष्टि आपके <coughs> पंचम संतान स्थान पर रहेगी, इसलिए संतान का सुख आपके लिए अच्छा रहेगा। एक मई को गुरु भी आपके संतान स्थान में आ जाएँगे तो आपकी संतान में अच्छे संस्कार का विकास होना शुरू हो जाएगा। उनका झुकाव धर्म कर्म आदि में ज़्यादा अच्छा रहेगा और ऐतिहासिक और अच्छे लोगों की जो जीवनियाँ होती है, ऐसी पुस्तकें पढ़ने में उनका ध्यान ज़्यादा रहेगा। जिनके संतान नहीं है उनको इस साल के अंत तक संतान की प्राप्ति के अच्छे योग बन रहे हैं। गुरु आपकी इसमें सहायता करेंगे। आप साल के शुरू से ही प्रयास करें तो साल के अंत तक आपको सफलता मिल जाएगी। अब बात करते हैं शिक्षा की। अगर आप विद्यार्थी है अगर आप विद्यार्थी है तो यह पूरा साल आपके लिए सुंदर अवसर के रूप में आया है। आप अपनी शिक्षा में अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे और आपके अंदर और अधिक उच्च शिक्षा के प्रति जागरूकता पैदा होगी। आपकी शिक्षा की सफलता का असर और खुशियाँ आपके परिवार पर भी आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की। ऐसे तो ये पूरा साल आपके स्वास्थ्य के लिए अनुकूल रहेगा, कारण कि दूसरे भाव में बैठे आपकी राशि के स्वामी आठवें मृत्यु स्थान को सीधी दृष्टि से देखेंगे तो आपको बड़े रोगों से मुक्त रखेंगे और राहु आदि के कारण आपके स्वास्थ्य को हमेशा राहु भी आपके स्वास्थ्य को अच्छा रखने में आपकी मदद ही करने वाले हैं। तो पूरा साल अगर ऐसे देखें तो स्वास्थ्य के मामले में आपका अच्छा रहेगा, कोई बड़ा रोग आपके नज़दीक भी नहीं आएगा। लेकिन यहाँ मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि जो अधिक उम्र के लोग हैं इस साल में उनतीस जून से 15 नवंबर के बीच में उनको थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है, दवाई आदि लेते रहें तो ठीक भी हो जाएंगे। वैसे साल के शुरू में 11 फरवरी से 18 मार्च के बीच में शनिदेव जो है अस्त अवस्था में रहेंगे, इसलिए इसका असर आपके स्वास्थ्य पर भी जरूर पड़ेगा। चोट या मानसिक तनाव जैसी स्थिति आपके साथ में उत्पन्न हो सकती है। आप इस समय के दौरान थोड़ा सावधान रहें। अब मैं आपको तीन सलाह ऐसी दूंगा जो अगर आप इन सलाह को सुनेंगे, समझेंगे और मानेंगे तो आप अनेक लाभ उठा सकते हैं, हानि से बच सकते हैं और थोड़ी बहुत विपरीत परिस्थिति आने पर आप अपना बचाव कर सकते हैं। तो मेरी यह तीन सलाह जो है आप ध्यान से सुने, समझें और इस साल में अपने जीवन में लागू करें। पहली जो सलाह है मेरी, आपको इस पूरे साल में अपना व्यवहार सबके लिए अच्छा और संतुलित रखना है, वरना जैसा आप दूसरों को देंगे वही आपको वापस शनिदेव लौटाने में शर्म बिल्कुल नहीं करेंगे। दूसरी सलाह है, आपको जो किस्मत से मिलता है वह आपका है, उसमें आपको संतोष करना पड़ेगा। अगर दूसरे की संपत्ति या दूसरे का धन या दूसरे का हक आपने छीना तो आपका भाग्य आपको आपसे वो सब भी ले सकता है जो आपने पहले भाग्य से पाया है या अब पाया है, वो वापस ले सकता है। आप शनि से थोड़ा सा डर कर रहे और ऐसी कोई बात न करें। तीसरी मेरी सलाह है कि आपको हमेशा अहंकार, दूसरों के प्रति तिरस्कारपूर्ण व्यवहार और दूसरों के प्रति अपशब्द बोलकर उनका अपमान करने से हमेशा बचना पड़ेगा, वरना अगर आपने ऐसा कुछ किया तो इस साल में आपका तमाशा जीवन में बनते वक्त बिल्कुल भी नहीं लगेगा। मैंने ये जो तीन सलाह दी है आप इसको बार बार सुने, समझे <coughs> समझे और इस साल जीवन में उतारे। आपके लिए यह बहुत अच्छी सलाह साबित होगी। अब मैं आपको कुछ अच्छी और शुभ बातें बता रहा हूं, आप ध्यान से सुने।
आपकी राशि मकर है और आपकी राशि का स्वामी शनि है। आपके लिए शनिवार, शुक्रवार और बुधवार के दिन अच्छे रहेंगे। मंगलवार और रविवार को आप कोई नया काम इस साल में बिल्कुल न करें। शनि का नीलम का नग आप सोने में बनवाकर बीच की बड़ी वाली उंगली मध्यमा उंगली में धारण कर सकते हैं। इसका वजन कम से कम साढ़े चार रत्ती के ऊपर ही रखेंगे तो अच्छा रहेगा। साढ़े पाँच और छः रत्ती तक भी आप पहन सकते हैं। आपके लिए इस साल में वृषभ कन्या कर्क राशि वाले सहयोग करेंगे। तुला राशि वालों से जितना काम हो उतना ही आप संपर्क रखें तो अच्छा रहेगा। आप इस साल में काले तिल, तेल, तिल्ली का तेल है, सरसों का तेल है, इसके अलावा चप्पल है, काले कपड़े हैं, लोहे की आ, कोई चीज़ जैसे लोहे का चिमटा है, लोहे का ताला है, लोहे का तवा है या लोहे से बनी हुई कोई भी सामान वस्तु आदि का दान इस साल में आप शनिवार शनिवार करते रहें, यह आपके लिए अच्छा रहेगा। आपको इस साल में शनि की साढ़े साती की पनौती भी चल रही है, इसलिए इस पनौती के समय में आप अपना काम पूर्ण ईमानदारी से और पारदर्शिता के साथ में करते रहें और गरीबों की सेवा करते रहें और किसी से लेने के बजाय देने की भावना रखते हुए हमेशा देते रहें, तो ये साल आपके जीवन का एक स्वर्णिम काल जो है बनकर बीतेगा। अब मैं आपको शनि का एक मंत्र बता रहा हूं। आप इस मंत्र को अपने गुरु से ग्रहण करें और अगर इस आपके पास में कोई गुरु नहीं है मंत्र देने वाला तो स्क्रीन के ऊपर मैं आपको यह मंत्र बताऊंगा और मैं मंत्र को तीन बार बोलूंगा। आप मेरे साथ में तीन बार मंत्र बोलकर मेरे से भी यह मंत्र ग्रहण कर सकते हैं। इस मंत्र की आप नियमित दो माला नियम से करें और कुल मिलाकर इसके तेईस हजार जाप आपको करने हैं। तेईस हजार जाप करने के बाद में दो हजार तीन सौ जाप जो है इसके दशांश के रूप में आप और करें, तब यह मंत्र आपके लिए सिद्ध हो जाएगा और फलदायी साबित होगा। अगर यह मंत्र आप मेरे से ग्रहण कर रहे हैं तो यह मंत्र आप स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं। मैं आपको शनिदेव के दो मंत्र बताऊंगा। दोनों मंत्रों में से कोई भी एक मंत्र आप जो है नियमित दो माला करें और कुल मिला के तेईस हजार जाप करके दो हजार तीन सौ जाप जो है एक्स्ट्रा कर लें। मंत्र अब आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। पहला मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः। यह मंत्र है। आप मेरे साथ, मेरे से अगर ग्रहण करना चाहते हैं तो मेरे साथ बोलकर तीन बार इसको ग्रहण कर सकते हैं। <coughs> मैं शुरू कर रहा हूं मंत्र, आप बोलना शुरू करें। ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः। ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः। ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः। जय शनिदेव।
मैं समझ रहा हूं कि आपने यह मंत्र अगर मेरे साथ में तीन बार बोलकर ग्रहण किया है तो अब <coughs> दो माला जाप नियमित करें। <coughs> अब आप दूसरा मंत्र भी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, इसको भी मैं तीन बार बोलूँगा। अगर आपको यह मंत्र सरल लगता है, आसान लगता है, तो इसको मेरे साथ में बोलकर ग्रहण कर सकते हैं। मंत्र है ओम शन शनिश्चराय नमः। मैं तीन बार बोलूँगा, आप मेरे साथ साथ बोल सकते हैं। ओम शं शनिश्चराय नमः, ओम शं शनिश्चराय नमः, ओम शं शनिश्चराय नमः। बोल शनिदेव की जय हो। यह था आज के वीडियो में मकर राशि का नए साल 2024 का संपूर्ण वार्षिक राशिफल। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करें और दूसरे मकर राशि के लोगों को शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव अवश्य लिखें। कल मैं आपको कुंभ राशि का नए साल का वार्षिक राशिफल बताऊंगा। तब तक जय जिनेंद्र।